क्यासे आप लोग मैं द्रगेश याश्वाल मेरे यूट्यूब चैनल एलैनिक द्रगेश में आपका श्वागत है UPTT, CTT, सुपरTT की त्यारी में मुझे तो लगता है कि फिर सभी है भैरती जिन्होंने CTT या UPTT की पहले क्रेक का लिया था वो इश्रम में सुपरTT के त्यारी में लग गया होंगे और बाकी अभ्यार्थी जो पिछली बार UPTT या CTT नहीं क्वालिफाई कर भाय थे वह इसमें UPTT और CTT के लड़ाई में पुरी तरह से लग गया होंगे और कही ने कहीं वो अपने जिन्दी का सबसे पहतर देने में अपना कोई भी कसर नहीं छोड़ रहा होंगे साथ ही साथ विस सभी अभ्यार्थी जो ये online, offline तयारी अपनी कर रहे हैं तो तयारी के साथ-साथ वो अच्छी किताबों का correction भी बेशक कर रहे होंगे उसी दम्रान जब ब्यक्ति किसी की ब्यक्ति की बात की जाए तो जैसे हर ब्यक्ति अपने आप में भात्तपूर्ण नहीं होता उसके अंदर कोई नो कोई कम्या चुरूर होती है उसी तरह किताबे भी अपने आप में भैतर नहीं हो सकती तो उसी के आधार या बेश्वन आके हम सभी हर बिसे के जैसे अगर UPTT की बात करें तो पांस सक्सन है उस पांस सक्सन के लिए हम लोग अलग-अलग केताबे खरीते हैं और एक जैसे परेवन की बात करें तो हम दो तीन से तीन चार रेटर के लिए लेते हैं माल विकास की बात कुछ कुछ बभात बहुत सारे पैसे खर्चाउ AO पह्यास के और समझ में यह नहीं आता कि ममें वास्तों में पढ़ना क्या हैं या कैसे पढ़े या नोट्स कैसे बनाएं तो सबसे बड़ी वाती होती है कि अगर आप नहीं बना पाते हैं तो कहीं न कहीं से आप नोट्स लेंगे तो आपके लिए इसलिए बहतर होता है कि कई किताबों को पढ़ने से बढ़िया एक जो नोट्स होता है वो कई किताबों को सहद की महक आपको आती है तो इसलिए इसी आधार पर हमने भी अपनी नोट्स तयार कराई है तो पहला पश्णूरता है आप हमारी नोट्स क्यों ले सीधी सी बात है आप लोग कहेंगे सर आपकी नोट्स से कीमत 2000 रुपया है प्लस 200 रुपया आप कोरियर खर्च ले रहे हैं कहीं ये रकम बहुत जादे तो नहीं है हाँ सही बात है ये दिमाग में लाजमी सब के बात है जैसे आगर पांच सेक्शन की नोट्स अगर आप खरिते हैं परचेश करते हैं कहीं से भी लेते हैं अगर जैसे अगर अगर अभी किताब खरिते हैं अगर एक किताब मार्केट से खरिते हैं तो एक हजार रुपय से ज्यादा की किताब आती है और आप जरूरी है नहीं कि आप एक ही किताब से पढ़ें आपके अंदर वास्तों में कुछ करण गुजरने की चंपता या कुछ भैतर करना चाते हैं तो आप भी एक से अधिक किताबी खरीते हैं अगर किताबें आपने तीन सेट खरीद ली अलगला राइटरों की तो यह खर्च हो जाता है तीन हजार रुपया तो यह तीन हजार रुपया आपके लिए बहुत बड़ी बात नहीं क्योंकि आप एक साय का ध्यापक बनने जा रहे हैं और यह आपके दो दिन का ही वेतन है लेकिन फिर वी यह किताबों का धेर सा लग जाता है अब समझ में यह नहीं आता क्या पढ़ें क्या छोड़ें कहां से पढ़ें कब पढ़ें कितना पढ़ें यह इतनी बड़ी प्रश्ण हमारे और आपके श्रामना आ जाते हैं जहां से यह समस्या सब के अंदर आपके अंदर मेरे अंदर होनी लाजमी है तो अब प्रश्ण से किताब से जो मैटर अच्छे लगते हैं उसे हम लोग उठा लेते हैं ताकि साथ ही साथ सभी अध्यापों का अनुभव होता है जुड़ा हुआ जो आपके लिए एक बहुत रामबाड की काम करता है और उस टोटल नोट से कीमत हमने 2000 रुप्या रखी है प्लस 200 रुप्या को रिया अब कुछ लोग को लगता यूपी टीटी के लिए अब कुछ लोग को लगता है बहुत जादे बहुत बड़ी राकम है तो सीधी सी बात है कोई बात नहीं क्योंकि आप किताबे खरीते हैं नोट क पहुचा पाते हैं एक बात दूसरी बात कि आपको यह नोट को पीडियाफ में देदी हम लोग प्रेंडे निगा लें पीडियाफ हैंगर हम आपको देंगे या फ्री में कोछी मिलते हैं उसकी कोई वैलू नहीं होते हैं बहुत सारे नोट्स देखें वार्टसेप पे इस उस गूरूप उस गूरूप पहजू पढ़े हैं तो यहां से उर्ट कोई वैलू नहीं होते हैं लेकिन हाँ अगर वही चीजे आप कुछ दे कर लेते हैं उसमें आप सबसे बेश्ट करते हैं अपना सबसे बहतर देते हैं मतलब उसके लिए चान लगा देतें तो वही कि होने की वज़ा से उस notes में चार चांद लग जाते हैं इसकी वज़ार आपको खरीदने के लिए वादे कर देते हैं आपके घर तक पहुँचने के लिए वादे कर देता और इसी वज़ासे आप हमारे नोट्स को लगभग मुझे बड़ी जान के हाराई होती है कि अपने प्रदेश सासत प्रदेश के अने डिष्टिकूम में भी अने प्रदेशों में पुछे जिनने मेरी नोट्स लिए हो जो इसकी ताकत चानते हों क्योंकि दस किताबे पढ़ने से बढ़ने किसी बहतर बगती कि एक नोट्स पढ़ना सबसे चादर लापते आएक होती है इस आधार पर यदि आपको लगता है नहीं दुर्गेशर की नोट्स वास्तों में चाहता हूँ एंसी याटी में जितनी किताबे जानते हैं उन सब कानी चोड़ा मैं तो आप नोट्स लेंगे मैं आपको नोट्स लेंगे हम अपने कोचिंग आपको एक टिसर भी उपलव दिख रहेंगे क्योंकि मैं यह चाहता हूँ अगर आप मुसे जुड़े तो आप मे मातुद्रेश है कि आपको अंतिम रूप से अंतिम लच तक चैनित कराना चैन कराना आपको एक साहिक अध्यापक बनाना और उस अध्यापक पनने के रा हमारी नोट्स थोड़ी सी सरल और आसान कर देगी ऐसा नहीं है कि नोट्स में कोई हीरे ज्वारा चड़े वो भी प् कि प्रतीक जनपद में जब अब लाभाविंत हो जब अब इसे सफालो अपने चिले के अनसभी वेक्तियों को बता है हो सकता है मेरी उम्र कम है पैसान चोटी है पैसे भी कम है मैं उन लोग जैसे नहीं भैतर और नहीं कर पा रहे हैं लेकिन हां आपका सयोग रहेगा आपन इतना क्यों होता है अखिर पैणाम इतना व्यातर कि तो इसलिए अपने बहुत सारे पैसे लगा के डियल एट बटीशी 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 चोटा सा भरोशा करिएगा और अगर आपको लगता नहीं वास्तों में भरोशे लायक हूं तो आपका मॉस्ट वेलकम है और हां आ आपके ओन लाइन फीस जादे लगती है भाया जी अगर आप कहीं पढ़ने जाते हैं वैसे अगर दस किलोमेटर वे जाते हैं तो आप डेली का 40-50 रुप आपका किराया लगता है एक महीने का तीन महीने अपनी कोचिंग किया तो 4500 रुपे ज्यादा किराया भर दिया लेक अपनी केरियर समझ होता है अचा बड़ी बात तो यह मुझे खुद पर यह लगता है कि हम चंद पैसो के लिए अगर कोई अगर मैंने तीने जार में बतागर कोई अठाइसों करता है लोग वहां जोड़ जाते हैं कि वास्तों में क्वालिटिटी और क्वालिटी में भी आ पर आते जा रहें और जो पुराने तो उसी रहा पर पढ़ा रहें लेकिन अब क्वेश्चन के पूछने के तरीकें बदला होगा जो पुराने लोग पढ़ाते थे कुछ उन से कोई मतलब नहीं है आपका चैन हो या ना हो उनको बस इस बास से मतलब है कि आप उनके पढ़ बनाने में आपकी भूम का सब अगरानी होगी आप मुझे देख पाएं यह मेरे लिए बड़ी गर्व की बात है मैं आपके जिले में नहीं पहुसकता आपके मैं हर गुरूप के बच्चों तक नहीं पहुसकता लेकिन आप छोटी सी मैनत से आप अपने सभी गुरूप में कि जो आप मेरे इस वीडियो लिम्क को हर जगत सेयर करके हर जगत पहुचा जिते हैं और बलास्चर लगता खुद पे कभी-कभी सोचता हूँ कि कि आप लोग की वज़े से हम इतना मेहतर कर पाते हैं वरना यह नोट्स तयार करने में कितनी राते लगते हैं आपको मैंने चाहट आपको मैं लाता उसका सॉलूशन दू रुपिया पेज का तो क्या पुछेंगे सर इसकी कीमत कितनी है भाया आपको यह बात तो जहननी चाहिए कि सिच्छा का वास्तों में उस कंटेंड का उस मैटर का कोई कीमत नहीं होते हैं नोट्स जितने पतले होंगे उतने ब मैटमेटिक्स इस बात का मुझे घमंड नहीं है गर्व है कि मैं जो पढ़ाता हूं मैं कम एकदम सॉलिड पढ़ाता हूं और सीधे सीधे परिच्छान पशनों पूछे जाते हैं मुझे पैणाम चाहिए आपको सलेक्सन चाहिए बस मैं यह चाहता हूं मुझसे जोड़े सफ़ालो के जाए बालविकास के नोटस से इस दीपक जी का सबसे बड़ा युगदान है जोती महम का अन्सभी मतलब किरती जी का संस्कित के लिए संजियो जी सुदरसां सर गड़ित में अमिस सर ने काफी पड़ा युगदान दिया है इंग्लिश के लिए और इविश के लिए तो हम आप तो जानते ही काफी है सुनियन सर हिंदी के मतलब किष्टना सर मने सभी लोगों ने पूरा कमांड बना के रखा है मने हम यह चाहते हैं कि क्यों अगर आपने हमसे नोटस ले लिए हमारे स्ताफ से खतम नहीं हो जाएगा हम आपके साथ रिंग आपको गेश करेंगे लेकिन अगर आप हमारी मदद करेंगे आप हमारे साथ जोड़े रहेंगे तो हमारी टी मजबूत रहेगी हम उनको भी पेकर पाएंगी जो हमारे जोड़कर राद दिन एक मेहनत करते हैं उनकी वी तो एक उमीद होती है जैसे आप साहार का अध्यापक क्यों साहटा आता है आपके वटसक और रेपल describe करता है और अगर उससे आप कुह नहीं देगे तो क्या पंधार देंगे यिए घान करेंगे लेकिन आपसे मैंसे मेहनत करके मैं अपने नोट्स देकर आप समाऊंगा आप सफल भी होंगे और नाम भी याद रखेंगे और कहीं न कहीं मुझे इस बात का गर्व होगा कि मैंने महनत किया उस महनत की बदले आपने मुझे दिया भक करेंगा अपने लोगों केका आपने लोगों को बताया आपने लोगों फोन कर के क्या कि आप इलनी पर दुर्गेश चनल देखिए आप दुर्गेश सर की मैत पढ़िए जोती में के बहल विखास पढ़िए दुर्गेश सर की इविएश पढ़िए और सुपर टेटिक अगर जनरल स्टुडियर और मैथमेटिक्स पढ़ना है तो दुर्गेश सर से बेस्ट कोई आप बताते हैं यह मैं नहीं बताता अगर आप भी देख आपको भी किसी ने बताया था तब आप आज मुस्तव पहुच पाए और यह मेरी करविकी वात है और मेरा सभाग्य और यह आपका पढ़पन है और आपको पढ़ाने में आपके मातापिता कोई कसा नहीं छोड़ है इस उमीद से कि आप भी अपना बहतर देंगे तो आप जब आप बहतर करने के लिए तयार है तो हम नूर सापको दे रहे हैं बहुत बड़ी रखम नहीं है हो सकता है उसको लिए बहुत बड़ी रख लग रही है कुछ के लिए नर्मल लग रही है लेकिन जहां पर के सव हलता की उस बुलंदी तक ले जाएगी जिसको हम लोगों निसोच वह नोट्स भज तक का नहीं रहेगा उसके बाद भी हम आपके साथ रहेगा क्यों नोट्स तक जो आपके घर स्वीट पोर्ट पहुँचा उतना ही नहीं रहेगा हम आपको लास्ट परिच्छा के अंतीम स रहेगा जब आप सेलिक्ट होकर हर एक बंदे बंदे को बताएंगे कि अगर आपको अध्यापक बनना है तो इले निक दुर्गेश बेस्ट यूटूब चैनल है फेस्बूक, इस्टाग्रम, ट्यूटर हर एक जग आप पस्ते पहुचाएंगे सर आपकी नोट्स मिलेगी क सबसे बड़ी बात है, आपको नोट्स आपके घर तक जाएगी, बाई पोस्ट जाएगी, स्पीट पोस्ट के माद्दम से आप अपना एड्रेस, पता, नाम, सरी कुछ बताएंगे, हमारे प्रिंट होट निकलेगा, लिफापे में पैक होके, एक टी-सर्ट के साथ आपके घर पहुचाएगा, और उसके लिए आपको 6306304367 पे कॉल करना है, यह आफिस का नमबर है, फिर 7355179012 इस पे कॉल करना है, फिर यदि बात नहीं बन दी, तो मेरे नमबर पे 950670177 पे आप कॉल कर सकते हैं, और आप आनलरिं क्लास भी जुएन कर सकते हैं, अगर आप UPDT के टीरी करना चाहते हैं, तो इक दो मीनिममम सुल्पे हमने आनलरिं क्यास आपको दिया है, आप पुरी लैक्चर सोन सकते हैं, अगर आपने आपने आलगी कहीं कोचिन जुएन कर तक फिर भी जुएन करीए, इस उमीद से कि आपके छोटे से सहयोग से हो सकता है आपके जिंदिकी में बढ़ा परिवर्तना है। मैं मानता हूँ पतानी में बहतर पढ़ता हैं लेकिन मैं सलेक्शन मेरे हां से चाहता है। उम्र कम है इस बात से कभी मज़ेगा अंभो बज़ेगा। जितनी हम मेनत करेंगे, वो तो 40-50 साल की बुजर की मेनत करके आपको नहीं पढ़ाएंगे, वो तो पुरान रटर रड़ाएंगे, लेकिन हम लोग रोज नहीं आउखाड कर पढ़ाएंगे, वेकि हम पढ़ाने से ज्यादा पढ़ने पर भी वरोशा रखते हैं, इसलिए तो आप हमें चुने हैं, इसलिए तो आपने कहा है आप बहतर पढ़ाते हैं, हाँ एबात है, कि इसमें आपके मातापिता का और आप सबका आशिरवाद है, आपके बड़ों का आशिरवाद है, जिस वज़े से मैं और बहतर कर पा रहाएंगे, मुझे बड़ा श्यर होता है कि मेरी पोस्ट, मेरे नोट्स, मेरे वीडियो लेक्शर, आप इतना वारेल करते हैं, इतना फेस्बूक पे, वाट्सएप पे, हर एक जगर, मुझे खुद देख कर हैरानी होती, लेकिन तब ही अलगता है, कि इसलिए मुझे और मेहनत करने के लिए बात दोता हूं, इसी वज आ रहे हैं, माने हरी शुब्दा, हाँ, बैनरी पोस्टरी नहीं करते हैं, हम पर चार बेटाइच के अवल हमारे ओनलाइन होते हैं, आफ लाइन किसी प्रकार है, कोई जोनपूर में गर आफ होंगे, आप जानते होंगे, जोनपूर में बस लोग नाम जानते हैं, दुरगे आगे, तो अब बनार्स में भी अपनी ब्रांचेश खुद में आके मास्त पढ़ाओंगा, बस इसी वज़े से, आपका साथ मुझे चाहिए, और आपको अगर नोट से लेनी है, आपने किताबे कलेक्शन की हो, तो एक बार मेरी नोट जरूर पढ़िएगा, उसके बाद को आप अपने आप में खुद इस बात को देखेंगे, समझेंगे, महसूस करेंगे, कि वास्तों में वो चीज़ दुर्गे सर क्या है, जिसकी आपको तलास्ती, मुझे तो आश्यार होता है कि कुछ कम पैसों गनाते, कुछ मेरे चित पर चित, जाके अन्य को चिंगों पढ़ करने, हजार पांशोर रुपय के नाते, लोग अपनी करियर का समझता कराते हैं, और ये भूल जाते हैं कि वास्तों में उन्हें एक सफ़ल होना है, अंतिम रुपसे का ध्यापक होना है, उन्हें पांशोर बना की इमारत नहीं बनानी है, आपको हजार पांसोर पएले को इ अर आप भी वास्तों मुतिनी मैंत कर रहे हैं, आप अपने दभ को इतना बरुसा करते हैं, जो पढ़ाते हैं, बहुत सर लोग कहते हैं, आप नोट से लिखवाय करिए, विया नोट से लिखवाय क्यों, क्यूंक किताब चपआए, बहुत सरे कोची माले के बल चपआते हैं, बही आप यह बताईए, अगर हम छपवाएंगे, तो आप मेरे याने क्या जरूएट, आप 20-30 रुपए की 100 रुपए की किताब बजार सकतके पढ़िए न, क्या जरूएटे इलनी बे दुर्गेस के या, क्या जरूएटे स्मार्ट कोजी क्लासेज माने की, इसका मतलब यह है कि आप यह लेक्षर के लिए आते हैं, वो तो किताबे घर, अच्छे-चे किताबे आपको 50-50-100 रुपए मिल जाएगी, दुर्गेसर की नोट्स इतनी बेहता रहे, एक तरफ 10 किताब, एक तरफ दुर्गेसर की नोट्स बेहता रहे, तो क्या जरूएटे छपना, एकी समय कीमत होती है, इसलिए आप समय को देखेगा, आप ऐसे टीचरों का चेहन करिए, जो लिखवाते कम, केवल समझाएं, लिखवाना बड़ा आसान है, किताब हमने खोल लिया, कुछ आया ना है, बस चपवाना सुरू कर दिया, कोई प्रश्ण पूश दिया, कल बताएंगे, भईया जी, ठीक है, हो सकता है, जोरे नहीं, जो सब पुछाओ आए, लेकिन हाँ, इतना तो होना चाहिए, कि भईया पढ़ाने जारे पर आवड़ा, तो आपको किताब चुने जरुत ना पढ़े, मतलब आपका कॉंसर्ब इतना खुद के लिए रो, कि आप पढ़ाएं, आप बच्चे जे किताब, कोई भी किताब खोले, उन्हें लगे आरे, हाँ, सब तो इसी किताब से पढ़ाते हैं, क्या, मतलब आपका कंटेंड इतना किलियर होना चाहिए, कि उनकी बाते अपके दिमाग में एकदम फीड होनी चाहिए, इसे मूबी देखते है ती इन हो सकते हैं, मेरी बात से किसी ही बैखती हो पत्यच, आप पत्यच चरुप से दुख पहुसता हो, उसके लिए मैं सहधे छमा चाहते हैं, और हम इस वर से पहतना करते हैं, कहीं भी पढ़ें, लिकिस सफल जरूर हो, तो यह आप महनत कर रहे हैं, अपना बेश्ट दे रहे है और आप सफल जरूर होगे, यह मेरी आत्मा कहती है, और आप लिक्ष करके दिखाएंगे, ऐसा मुझे भी लगता है, तो बस शुरू हो जाएए, और लेंग क्लास, UPTT, CTT, सुपरTT, सीटेट के अगर आपको नोट चाहिए, सीटेट के नोट सत्रा सो रपाए के हैं, अगर आपने मेरी नोट्स पढ़कर सीटेट क्वालिफाई हुए हैं, मेरी लेक्षर से, तो कमेंड वाक्स जारू बताइएगा, ताकि लोग जाने की वास्तों में दुर्गेश्रन ने कुस्तों बैतर किया है, तो यहां से आप जोड़कर, सुपरTT की नोट्स अभी मिली टो करीन अफयर के लिए तो जिसना लोग आई स्पीशेस के लिए पढाते हो तरह तो सिछक्षण बर्ती के लिए करेंड़ा रहे हैं, जबकि आप 2 और सो का जो दो भार भी सुपरTTि का पेपर हुआ, पेपर ने करते हैं, तो यह सोभन में आता है कि करेंड उपर से चान कर पूसता है और हम लोग पुरी ग्रंथ लिखवाता है कोचिंग में हम तो नहीं लिखवा रहे हैं हम तो पहले बता दिए कि अभी करेंड़ पढ़ो मत एक्जाम कि दूई महीं ने पहले हम आपको डे वाई डे हरी डे का इंपोर्डन करेंड़ फेर दम रट्टा मरवा देंग कंप्यूटर कुछ नहीं क्यों रट्टा मरना है वो अभी से करिए वो कंटेंट बदलेंगे नहीं वो जितना पढ़ेंगो उतना आपके लिए पहत्दार होंगे और आपके लिए बेतर हुए तो परच्छाम आप बेतर करके आएंगे इसलिए आप पर बेतर संथा का आपने नोट्स लिए बहुत सरे लोग कोचिंग करें लावाद फिर मेरी ओनलाइन को जोएं करें करें कैसर मैं तो कहीं ने कहीं क्योंकि मुझे पास्तों में वो करना टाकि मैं सालों साल तक चलू इस तरह से नहीं जैसे लोग ये कहें कि एरे मैं तो इलड़ी तुरिकिस करें जैसा लोग अन्य जगों को कह रहें कि मझे बाद में जो लगाई इस पीसेश पढाते थे बोलू बताइए ठेट पढ़ा रहे हैं सीट अभिहार तो जिन्दगी से ऐसा खिलवार जो रेलिवेंट टीपीसी पढ़ाते थे एससी पढ़ाते थे बैंक पढ़ाते थे लि हम लोग की गलती हम लोग चैन नहीं कर बाते कुछ पैसो कर नाते हम अपने जीली में खुद देख रहे हैं मिल्लब यह लोगों बस एक चीज़ समझ में आती है अगर पांसों कम है तो पहले वहां पढ़ो कि सालेक्शन से मतलब नहीं पहले पैसे तो बचे बचे बबब आ पहले बस में यह बता कि किताबे खरी देंगे अप उससे अच्छा नोटस लीजिए किताबे तो ले नहीं आपको तो नोटस हो सकता ही लगाए बहुत बड़ी रखम नहीं माना आपकी जिंदीगी बढ़ी है आप सफल हो जाएंगे ऐसी रखमी हाचार बार करवान करेंगे कुछ तो कहते हैं सर मैं आपको फ़ली सेल्डी तक दे दोगा इसलिए नहीं कहते हैं यह उस्रफल हो गए हैं लेकिन मुझे नहीं चाहिए आपकी माता पिता का दिखा रहे हैं क्योंकि उन्होंने नमक खाकर पानी बेका आपको पाला पुसा आपकी फीसे बरी हैं और कितन कि लिए बहुत बड़ी-बड़ी भी है पता नहीं अब भी कितने में से जो कॉचिंग से जुड़े हैं जिनकी खुती कोचिंगे जो मारे देखते हैं आलाट भी करेंगा काली भी लिखेंगे बिए पोस्टकन वो जाकर यहां कुछिंगे हमारी पढ़ता है इसलिए नहीं कि मैं उनका कुछ लगता हूँ इसलिए कि उन्हें लगता है जब मैं पढ़ाता हूँ आपने भी देखा होगा वो पढ़ाते हूं कि हम को दुछ से जुड़े हुए हैं मुझे यह पता है कि प्रश्ण किस तरह से क्योंकि मैं लगा हूँ उन्हें कैसे पता होगा जो आइस पीसे पढ़ाते है ताज अचानक पढ़ा रहे हैं परिछामारी और द्रिष्टी अरेहंत और लूसेंट और पता नहीं कुन किताव से लोग पर्यावरान पढ़ारे सोचिए अर आपको अधिकारी बनाना है यार प्रामरी को टेट नहीं देना है यह भी तरव से अचा अपर प्रामरी के अपको उप्लब्द हो जाएगा और अपर कि अभी क्लासें यारें को औलना शुरू कराना शुरू है इस ही के साथ आप सब्सक्राब्र हमारे नोट्स उपलब्द हैं और आपको बहतर लगता मेरा चैन, किताबे तो खरीदेंगे बाजर सानोडाओ अगर आपको यह लगता है नहीं फ्रेम मिलना चाहिए तो फ्रेमे आप महिनत नहीं करेंगे तो और लोग महिनत कहा से करेंगे दोर पती पेच परेंट आओट होता है आपको भी पता होगा प्रिंट निकलना, पैकिंग करना, आपके घर तक पहुचाना, कोईयर करना एक लड़का पहुचाना, कहां से निकलेगा सर्व पेच ही कीमत नहीं कंटेंड नहीं कीमत होती उस मैडर कीमत होती और आपको लगता है कि नहीं अगर आप बहु सारी किताबे खरिते हैं या किताब खरित के पढ़ना है, तो मेरी छोड़ी से रहा है, एक बहुत मेरी नोट्स चरूर पढ़िएगा हो सकता है, यह यह चोड़ी से नोट्स मेरी, मेरी छोटी सी मैनत आपके जिन्दिक में एक बढ़ा बदला उला दे और उमीद करते हैं, कि आप इस बात को मानेंगे, श्विकार करेंगे, जरूर मेरे साथ चोड़ीगे, और अपना बेस्ट चरूर देंगे, ताकि कामें भी आपके चर्णों बे चरूर आए, तो इसलिए आप अपना बेस्ट दीजे, कहीं पढ़िए, कहीं भी पढ़िए, लेकिन आप अपना बेस्ट चरूर दीजेगा, और हाँ, एक बात का ध्यान रिखेगा, किताबों का ध्यापकों का नोर्स का चैन करते समय, आप एक बात सेल्वस को और प्रीवेस एर पेपर को चरूर ध्यान दीजेगा, ठीक, इसी के साथ आप सभी शाथियों को मेरी करो, ताकि आप जब किसी को बताओ, तो मुझे मिला, कि मुझे दूर तक जाना है, मुझे तब तक जाना है, जब तक यहाँ पे इस भरती का सिलसला चलता रहेगा, मुझे आज दो चार दिन के लिए नहीं रहना है, क्योंकि उम्र बेसक कम है, अनुबहु सबसे बड़ा ध और आपने मुझे इतना दिर सुना इस बात का दी अच्छा मुझे लगा और पैस्टा प्लक आपको और आपके मता पिता को सतसत नम्मन जय हिंद जय वारत पैस्टा